Hello Friends, aapka mere channel Ranjit creation में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर एक रंग की बुनाई का पैटर्न लेकर आई हूँ। ये देखने में जितना ही सुंदर लग रहा है, बनाने में उतना ही आसान है। ये हर रो के बाद दोस्तों हमारा डिजाइन जो चेंज होता जाएगा। सिलाई में दोस्तों मैंने तीस फंदे डाले हैं। ये डिज़ाइन है छः छः के मल्टीपल से बनता है। दोनों साइड, इस साइड और इस साइड तीन तीन फंदे एक्स्ट्रा रखने से दोस्तों हमारा डिजाइन जो है कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहले दो फंदे हम सीधे बुन लेंगे, एक, दो। दो फंदे हम बिना बुने सिलाई पर उतार लेंगे इस तरीके से, एक, दो। फिर हम चार फंदे बुन लेंगे सीधे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे बुनने के बाद दो फंदे इस तरीके से हम सिलाई पर निकाल लेंगे बिना बुने हुए और चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे बुनने के बाद दो फंदे हम बिना बुने सिलाई पर निकाल लेंगे और चार फंदे फिर से हम सीधे बुनेंगे। इसी तरीके से दोस्तों हमें पहली रो कंप्लीट कर लेनी है। सेकंड सिलाई उल्टी रो, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे और जो बिना बुने फंदे थे उसको सिलाई पर इसी तरीके से बिना बुने उतार लेंगे। चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे उल्टे बुनने के बाद दो फंदे जो बिना बुने थे सिलाई पर निकाल लेंगे, फिर से चार फंदे उल्टे बुनेंगे, तीन, चार। चार फंदे सीधे बुनने के बाद दो फंदे जो बिना बुने हुए थे इसको हम इस तरीके से सिलाई पर उल्टा निकाल लेंगे, दो, तीन, चार। चार फंदे बुनने के बाद फिर जो बिना बुने हुए फंदे थे उनको सिलाई पर इस तरीके से निकाल लेंगे, फिर से चार फंदे उल्टे बुनेंगे, दो, तीन, चार। दो फंदे बिना बुने निकालेंगे, लास्ट के दो फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। सेकंड रो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। तीसरी सिलाई और सीधी साइड, एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे और जब बिना बुने हुआ फंदा आता है इस तरीके से इसको सिलाई पर लेके आगे सीधा फंदा बुन लेंगे और जो फर्स्ट वाला फंदा है इसको बाद में हम सीधा बुन लेंगे। अब पीछे से सिलाई डालते हुए जो सेकंड फंदा है इसको हम पहले सीधा बुन लेंगे और फर्स्ट वाले फंदे को बाद में हम सीधा बुन लेंगे। बीच में दो फंदे हम सीधे बुनेंगे और जब बिना बुना हुआ फंदा था इसको इस तरीके से सिलाई पर आगे लेके आएंगे, उसको हम सीधा बुन लेंगे और फर्स्ट वाले फंदे को बाद में हम सीधा बुनेंगे। और सिलाई पीछे से ले जाते हुए जो सेकंड वाला फंदा है इसको हम पहले बुनेंगे और फर्स्ट वाले फंदे को हम बाद में सीधा बुन लेंगे। दो फंदे सीधे, जो बिना बुने हुए फंदा था इसको इस तरीके से सिलाई पर आगे लेके आएँगे, उसको पहले हम सीधा बुन लेंगे और फर्स्ट वाले फंदे को बाद में सीधा बुनेंगे। पीछे से सिलाई ले जाते हुए फंदे को बुनेंगे और पहले वाले फंदे को बाद में हम सीधा बुन लेंगे। फिर दो फंदे सीधे। ये वाले फंदे हमारे दोस्तों बिना बुने हुए फंदे हैं ये वाले, इन्हीं से हमें डिजाइन बनाना है। इसको आगे लेके आएँगे सेकंड वाले फंदे को पहले बुन लेंगे और फर्स्ट वाले फंदे को बाद में सीधा बुनेंगे। सेकंड वाले फंदे को पहले बुन लेंगे और फर्स्ट वाले फंदे को बाद में हम सीधा बुनेंगे। दो फंदे सीधे। फिर से ये बिना बुने हुए फंदे हैं, इसको आगे लेके आएँगे इस तरीके से सिलाई पर पहले बुनेंगे और फर्स्ट वाले फंदे को बाद में हम सीधा बुन लेंगे। सिलाई को पीछे से ले आते हुए दूसरे वाले फंदे को पहले बुनेंगे और पहले वाले फंदे को बाद में हम सीधा बुन लेंगे। लास्ट वाला एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। थर्ड रो हमारी बनकर के कंप्लीट हो चुकी है। फोर्थ रो उल्टी साइड। फोर्थ रो है हमारी दोस्तों। इस सिलाई को हमने पूरा ही उल्टा बुन करके कंप्लीट कर लेना है। फोर्थ रो हमारी बनकर के कंप्लीट हो चुकी है। फिफ्थ रो सीधी साइड। कुछ इस तरीके से हमारा डिजाइन बन करके आ रहा है। अब चार सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। चार सिलाइयों के बाद अब डिजाइन हमारा चेंज होगा। अब डिजाइन हमारा इसके बीच में बनेगा। ये दो दो फंदे आ रहे हैं, इसके बीच में डिजाइन हमारा बनेगा। इस बार हमें पांच फंदे सीधे बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे सीधे बुनने के बाद ये बीच वाले दो फंदे हैं, इसको हम बिना बुने निकाल लेंगे सिलाई पर। फिर से चार फंदे सीधे बुनेंगे। दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे बुनने के बाद जो बीच वाले फंदे हैं, दो नज़र आ रहे हैं, इसको हम बिना बुने सिलाई पर निकाल लेंगे। फिर से चार फंदे सीधे बुन लेंगे। दो फंदे बिना बुने उतारेंगे, चार फंदे सीधे, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे बुनने के बाद दो फंदे बिना बुने सिलाई पर निकाल लेंगे। लास्ट के पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच। पांचवी रो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है। छठी रो।
एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे सीधे बुनने के बाद बिना बुने हुए फंदे सिलाई पर निकाल लेंगे। चार फंदे फिर हम बुनेंगे उल्टे। एक, दो, तीन, चार। चार फंदे उल्टे बुनने के बाद दो फंदे बिना बुने सिलाई पर निकाल लेंगे, जो सीधी सिलाई में हमने नहीं बुने थे। दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे बुनने के बाद दो फंदे जो बिना बुने थे सिलाई पर निकाल लेंगे। चार फंदे उल्टे। दो, तीन, चार। चार फंदे उल्टे बुनने के बाद दो फंदे बिना बुने सिलाई पर निकाल लेंगे। पांच फंदे लास्ट के उल्टे बुनेंगे। तीन, चार, पाँच। सेवन्थ रो सीधी साइड। एक, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे बुनने के बाद जो बिना बुने हुए फंदा है इसको हम सिलाई पर आगे लेके आएंगे, इसको हम सीधा बुन लेंगे और जो फर्स्ट वाला फंदा है इसको बाद में हम सीधा बुनेंगे। अब सिलाई को पीछे से ले जाते हुए पहले फंदा बुनेंगे और फर्स्ट वाले फंदे को बाद में हम सीधा बुन लेंगे। दो फंदे सीधे, एक, दो। उसके बाद बिना बुने हुए दो फंदे हैं ये वाले, एक वाला फंदा आगे लेके आएंगे, सेकंड वाला आगे बुनेंगे और फर्स्ट वाले फंदे को बाद में हम सीधा बुन लेंगे। पीछे सिलाई डालते हुए दूसरे वाले फंदे को पहले बुनेंगे और फर्स्ट वाले फंदे को बाद में हम सीधा बुन लेंगे। दो फंदे सीधे, सेकंड वाले फंदे को पहले हम आगे बुनेंगे और फर्स्ट वाले फंदे को बाद में हम सीधा बुन लेंगे। सिलाई को पीछे ले जाते हुए सेकंड वाले फंदे को पहले सीधा बुन लेंगे और फर्स्ट वाले फंदे को बाद में हम सीधा बुनेंगे। दो फंदे सीधे। इसी तरीके से दोस्तों हम दो फंदे सीधे, दो, तीन, उल्टी सिलाई हमें पूरी उल्टी बना करके कंप्लीट करनी है। देखिए दोस्तों, हमारा बहुत ही प्यारा डिजाइन बनकर के कंप्लीट हो चुका है। आजकल मार्केट में छोटे छोटे स्टोन मिलते हैं, आप चाहे तो इसको जहाँ यहाँ लगा सकते हैं। बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बनकर के हमारा कंप्लीट हुआ है। अगर आपको मेरी बनाई हुई वीडियो दोस्तों पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thanks for watching.